राज्य सरकारों के दबाव और लाखों भारतीय कामगारों की अपीलों के बाद केंद्र सरकार ने खाड़ी देशों से अपने नागरिकों की वतन वापसी का खाका तैयार कर लिया है। केंद्र सरकार से हरी झंडी मिलने के बाद Air India की 10 फ्लाइट तैयार की जा रही है। इनमें दो फ्लाइट्स Kochi से Abu Dhabi और कतर के लिए रवाना होगी। दो फ्लाइट्स Kozhikode से Dubai और रियाद, दो फ्लाइट्स मुंबई से लंदन और सिंगापुर, एक फ्लाइट दिल्ली से कुआलालंपुर, एक हैदराबाद से सैन फ्रांसिस्को, एक अहमदाबाद से मनीला और एक फ्लाइट श्रीनगर से ढाका के लिए भेजी जाएंगी। ये सभी 10 फ्लाइट्स अलग अलग देशों से 2300 भारतीयों को वापस वतन लेकर लौटेगी। जिन फंसे हुए भारतीय नागरिकों को वापस लाया जाएगा, उसकी लिस्ट यूएई स्थित भारतीय दूतावास तैयार कर रहा है। Air India के विमान सिर्फ उन्हीं लोगों को लेकर वापस आएंगे। सरकारी आंकड़े बताते हैं कि दुनिया में सबसे ज्यादा चौंतीस लाख बीस हजार भारतीय United Arab Emirates में रह रहे हैं, जो कोरोना महामारी के चलते लंबे वक्त से सोशल मीडिया पर वतन वापसी की गुहार लगा रहे थे। वहीं मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक पहले चरण में चौसठ विमानों से लगभग पंद्रह हजार भारतीय नागरिकों को वतन वापस लाया जाएगा। हालांकि इनमें खाड़ी देशों के अलावा ब्रिटेन, अमेरिका समेत अन्य देशों में फंसे नागरिक भी शामिल हैं। इन फ्लाइट से भारत आने के लिए लोगों को भारतीय दूतावास से संपर्क करना होगा और इस यात्रा के लिए पैसे चुकाने होंगे। इसके अलावा नेवी के जहाजों के द्वारा भी लोगों को मालदीव्स और यूएई से वापस लाया जाएगा। फ्लाइट्स लेने से पहले सभी लोगों की मेडिकल स्क्रीनिंग होगी और केवल उन्हीं लोगों को जिनमें कोरोना के लक्षण नहीं हैं, भारत लाया जाएगा। देश लौटने पर इन सभी लोगों को 14 दिनों के लिए क्वारंटाइन होने के लिए अस्पताल या अन्य किसी जगह खुद को आइसोलेट करना होगा। 14 दिनों के बाद कोरोना का इन लोगों का टेस्ट होगा और पॉजिटिव आए लोगों को छोड़कर सबको घर भेज दिया जाएगा। लोकसभा के आंकड़े बताते हैं कि रोजगार और घर परिवार चलाने के लिए एक करोड़ छत्तीस लाख भारतीय विदेशों में रह रहे हैं। इनमें से तिरासी लाख बहत्तर हजार तीन सौ तैंतीस भारतीय तो केवल सात इस्लामिक देश United Arab Emirates, Saudi Arab, Kuwait, Oman, Qatar, Bahrain और मलेशिया में हैं। राहुल गौतम की रिपोर्ट, GoNews।